नाते वक्त ये पांच भूल ना करें आपने कहावत तो सुनी ही होगी कि नाने से तन के साथ साथ मन भी शुद वैसाफ हो जाते हैं इसलिए नाना हमारे लिए बहुत जरूरी होता है रोस नान करते समय ये गलतियां आपकी सेहत और सूरत दोनों को विगाड कर रख सकती हैं दरसल आप भी सुबह स्नान करते समय ये पांच गलतिय करते हैं तो आज ही सतर खो जाए ये स्वास्त के लिए नुकसान देश सावित हो सकता है आज हम आपको ऐसी पांच गलतियों के बारे में बता रहे हैं जो किसी को नहीं करने चाहिए दुनिया के आज प्रतेक व्यक्ति नहाने के लिए सावन और शेंपू का इस्तमाल करते हैं परंतु कि आप जानते हैं कि सावन और शेंपू का इस्तमाल बार बार नहीं करना चाहिए क्योंकि ये केमिकल युक्त होता है जो आपके शरीर के लिए नुकसान दायक होता है इसलिए इसका इस्तमाल कम से कम करना चाहिए दूसरा, अधिक देर तक स्नान करना सिहत के लिए नुकसान दायक होता है अगर आप भी बहुत अधिक देर तक स्नान करते हैं तो माल लेजिए ये आपके लिए कतई फायदेमन नहीं है। इससे आपकी तवचा शुश्क हो जाती है और तवचा कई तरह के रोग से ग्रस्थ हो सकती है। इसलिए आप अपने शरीर की तवचा को खुबसूरत और स्वस्त बनाई रखने के लिए कभी भी अधिक देर तक स्नान न करें। तीसरा, अक्सर वेक्ती सर्दियों के मौसम में गरम पानी से नहना पसंद करते हैं। लेकिन जादा गरम पानी से नहना आपकी तवचा के लिए बहुत नुकसान दायक होता है क्योंकि इसमें आपके शरीर में जुरियां पढ़ने लगती हैं जिसकी वज़ा से आपकी तवचा में उम्र से पहले ही बुड़ापा जलकने लगता है। चौथा, सनान करते समय भूल कर भी नहने के पानी को सीधे सिर पर न डालें। इससे स्ट्रोक आने का खत्रा बना रहता है। विशेशक के अनुसार इस इस्टिती में नर्वस सिस्टम डिस्टर्ब होता है और स्ट्रोक आ सकता है। इसलिए नाते समय हमेशा सबसे पहले पैरों पर पानी डालना चाहिए। पाचवा, सनान करने के बाद व्यक्ति को कभी भी अपने शरीर को गमचे से साफ नहीं करना चाहिए। क्योंकि ऐसा करने से आपके शरीर में मौजूद नमी पूरी तरह से खत्म हो जाती है जिससे हमारी तवचा पर खुसकी बनी रहती है। जानकारी अच्छी लगी तो लाइक शेर जरूर करें चैनल को फॉलो और सबस्क्राइब जरूर कर लें धन्यवाद